पत्र लेखन में संबोधन भी एक महत्वपूर्ण इसका अंग होता है और किस अधिकारी को कैसे संबोधित करना चाहिए, आइए जानते हैं। पत्र लेखन में संबोधन अधिकारियों को, यानी कि जब आप अधिकारियों को पत्र लिखेंगे तो उस समय आप उनको कहेंगे महोदय या श्रीमान। इसके बाद आते हैं गैर अधिकारी व्यक्ति या फिर व्यक्तियों का समूह, इन्हें आप कहेंगे प्रिय महोदय या महानुभाव। आगे फिर आते हैं व्यावसायिक संस्थाओं को, तो जब आप इन्हें पत्र लिखेंगे तो इन्हें कहेंगे महानुभाव या महोदय वृंद। इसके बाद फिर महिला अधिकारियां आती हैं, तो महिला अधिकारियों को आप कहेंगे महोदया। आगे फिर है सरकारी पत्रों में, जब आप सरकारी पत्र लिखते हैं तो उनमें आप किसका प्रयोग करेंगे, प्रिय, श्री या श्रीमती। इसके बाद है फिर अर्ध सरकारी पत्रों में, यहाँ पे आप श्रीयुत प्रयोग कर सकते हैं। आगे फिर आता है स्वसंबोधन सरकारी पत्रों में, भवदीय या फिर आपका विश्वसनीय या आपका विश्वास भाजन। इसके बाद फिर स्वसंबोधन अर्ध सरकारी पत्रों में आपका सद्भावी या फिर आपका शुभेशु। तो ये कुछ नमूने थे और आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए कि किसे कैसे संबोधित करना है। तो आप आगे कभी पत्र लिखते हैं तो इन चीज़ों को याद ज़रूर रखें।